Hello everyone, you all are watching IAS Simplified और इस लेक्चर में हम लोग science&tech पोर्शन की नैनोटेक के नैनोटेक के जितनी भी कंडीशंस होते हैं, जितने भी इश्यूज होते हैं, जितने भी बेनिफिट्स होते हैं या फिर नैनोटेक को हम लोग डिमेंसिफाई करेंगे, ठीक है ना। इससे पहले ऑलरेडी मैंने फाइव जी टेक्नोलॉजी पे एक, एक लेक्चर बनाया है। लेक्चर का मेंस ओरिएंटेड है, लेक्चर उस पॉइंट से ओरिएंटेड है कि आप एग्जाम में जहाँ पे आपको आंसर लिखना है वहाँ पे आपको कंप्लीट पॉइंट्स मिल जाए और आप उसको यूज़ कर पाओ, ठीक है ना। मैं इसके लिए vision ias की मेंस 365 को यूज़ कर रहा हूँ। आप या तो मैगजीन ले लो या फिर अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो you can join my Telegram channel IAS Simplified, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं नैनोटेक, ठीक है ना। तो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले जानते हैं ना कि नैनो का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो देखिए, नैनो का मतलब होता है ten to the power minus nine metre, ठीक है। तो अब आप कहोगे यार नैनो इतना छोटा पार्टिकल है, इसको हम लोग यूज कैसे करेंगे किसी भी चीज के लिए। तो देखिए, साइंटिस्ट लोगों ने एक चीज देखा कि आखिर जब कोई एक मटेरियल, मान लीजिए ये आपके पास एक क्यूबिकल ब्लॉक है, ठीक है, ये एक क्यूबिकल ब्लॉक है आपके पास, तो जो रिसर्चर्स हैं, जो आर एन डी वाले लोग हैं, वो उन्होंने देखा कि जब इसकी, इस मटेरियल की, इस कंपोनेंट की हम लोग एक नैनो मटेरियल को बाहर निकालते हैं, एक नैनो पार्टिकल को एक्सट्रैक्ट करके उस मटेरियल से, उस ऑब्जेक्ट से बाहर निकालते हैं, तो जो इसकी प्रॉपर्टी होती है ना, जो इसकी physiochemical, biological, mechanical, optical, electronic, ये सारी प्रॉपर्टीज होती है ना, वो और इस पार्टिकल की प्रॉपर्टी दोनों में आसमान जमीन का फर्क होता है। मतलब इतना फर्क होता है कि इरिस्पेक्टिव आप इस, इस, इस पार्टिकल को, इस नैनो पार्टिकल को इससे निकाले हो, इरिस्पेक्टिव आप उस नैनो पार्टिकल को इस ब्लॉक से निकाले हो, लेकिन ये ब्लॉक और इस नैनो पार्टिकल में काफी अंतर है। ये एक बिल्कुल डिफरेंट मटेरियल की तरह बिहेव करने लगता है। तो इससे क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई एक सेमीकंडक्टर है, ठीक है, उससे आपने किसी एक नैनो पार्टिकल को निकाला और अगर आपको मान लो कोई अलग सा सेमीकंडक्टर मिल जा रहा है जिसको आप लोग यूज कर सकते हो कहीं पे भी, किसी भी इंडस्ट्रीज में जहां जिसकी एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है ना, क्योंकि हमें एप्लीकेशन बेस्ड इंडस्ट्री ही तैयार करना है। हमें ये निकालना है कि किसी भी एक मटेरियल से डिफरेंट टाइप्स ऑफ मटेरियल्स हम लोग निकाल पाए, तो ये एक बहुत बड़ा इन्वेंशन है, ठीक है ना। और ये अगर सच में नैनोटेक बहुत ही अच्छा, बहुत ही रिसर्च अगर इस आर एन डी पे तो भी बहुत ज़्यादा चल भी रहा है। इंडिया जो है ना अभी पांचवें नंबर पे है साइंटिफिक पब्लिकेशंस में, ठीक है। कुछ फैक्ट्स आपको ध्यान रखना होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपको पता चल ही गया कि आखिर हम लोग क्यों यूज करेंगे इसको, ठीक है ना। तो बेसिकली नैनोटेक जो है वो स्टडी है किस चीज़ का, तो नैनो स्केल रेंज के मटेरियल्स का, पार्टिकल का, ठीक है ना। नैनो स्केल रेंज कहां से कहां वेरी कर सकता है, तो वो एक नैनोमीटर से लेकर के वेरी कर सकता है, हंड्रेड नैनोमीटर तक चलेगा, ठीक है ना। यही उसकी फाइनल रेंज होगी। नैनोमीटर मैंने आपको ऑलरेडी बताया ten to power minus nine metre होता है, ठीक है, नो इश्यू इन that.
अब देखिए जो नैनो स्केल कन्वर्जेंस होता है ना वो चेंज करता है क्या, तो physiochemical behaviour, biological changes, mechanical, optical, electronic. मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि जो पार्टिकल हम लोग एक्सक्लूड करेंगे, जो पार्टिकल हम लोग नए नैनो मटेरियल में निकालेंगे, उसकी प्रॉपर्टी बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगी और सरप-, यही हो जाएगा, सरप्राइज मिलेगा एक तरीके से। जैसे मान लीजिए यही बात हो गई कि एक करोड़ इंसान से एक आदमी को निकाल रहे हैं, वो एलियन की तरह बिहेव कर रहा है, समझ रहे हो आप। अब देखिए इंडिया जो है ना वो टॉप फाइव नेशंस में आता है जो साइंटिफिक पब्लिकेशंस हो रहे हैं नैनोटेक पे, उस पर मतलब इस पर कंप्लीट काम चल रहा है। आईएससी बैंगलोर, फिर आपको इसरो, डीआरडीओ, फिर आप मिला लो आईआईटी मद्रास, कानपुर, दिल्ली, सब लगे पड़े हैं इस पर, ठीक है ना। <clears throat> अब देखिए हम लोग कुछ एप्लीकेशंस को जानेंगे, ठीक है। तो इसके अब हम लोग एप्लीकेशंस को देखते हैं। सबसे पहला एप्लीकेशंस होता है ना एनर्जी स्टोरेज का। सबसे पहला एप्लीकेशन होता है energy storage, production and conversion. देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि एनर्जी को एक जगह स्टोर करने में हमें बल्कि बहुत ज़्यादा जो हमारा कंपोनेंट होता है बहुत बल्कि होता है। आप देख लीजिए नॉर्मली एसी हम लोग ट्रांसफर करते हैं वन प्लेस टू अनदर, अगर उसी डीसी को हम लोग ट्रांसफर करना चाहेंगे तो उसके लिए स्टोरेज चाहिए हमको, ठीक है ना। आप पहले देखते थे ना कंप्यूटर की साइज़ क्या होते थे, कंप्यूटर इतने बड़े होते थे। <clears throat> अभी आप पाम में लेके चलते हो, हथेली पे लेके चलते हो। ऐसा कैसे हो रहा है? क्योंकि एडवांसड जो एडवांसमेंट हो रहा है ना इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, वो इस चीज़ को फिजिबल बना रहा है, ठीक है ना। धीरे धीरे चिप्स हो गए, फिर बीजेटी हो गए, एम्पलीफायर हो गए, फिट हो गए, ठीक है ना, फील्ड इफेक्ट ट्रांस ट्रांजिस्टर हो गए, फिर बहुत डायोड्स हो गए, जेनर डायोड, टनल डायोड्स, बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स आ गए जो चीज़ों को आसान कर दिया, ठीक है, छोटा कर दिया, छोटा छोटा कर दिया। माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स पे हम लोग काम करते हैं, हम लोग वीएलएसआई पे काम करते हैं, very large scale integrated circuits पे काम करते हैं। इससे क्या होता है, हमारा चीज़ें और भी कंपैक्ट होते चला जा रहा है। तो कॉम्पैक्ट के साथ साथ उसकी स्ट्रेंथ भी तो घटेगी ना। लेकिन नैनो ट्यूब क्या करता है, कार्बन नैनो ट्यूब्स एक कार्बन का नैनो नैनो स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत अच्छा एग्जिबिट करता है, ठीक है ना। <clears throat> बहुत सारे सेमीकंडक्टर से ये इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा एग्जिबिट करता है और इसके पास एक्सेप्शनल टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है, थर्मल कंडक्टिविटी होता है, ठीक है। बेसिकली देखिए आपको ये लगेगा थर्मल कंडक्टिविटी क्या बोल रहे हैं इलेक्ट्रिकल, देखिए थर्मल कंडक्टिविटी कहने का मतलब हीट को ट्रांसफर करने की कैपेबिलिटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कहने का मतलब इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी को, इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने की टेंडेंसी, ठीक है। तो बेसिकली आपको बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करना है, <clears throat> आपको सिर्फ समझना है कि energy storage, production and conversion के लिए यूज होती है, जिसमें हम लोग कार्बन नैनोट्यूब का यूज करते हैं, नैनो कैटलिस्ट का यूज करते हैं। किस चीज़ के लिए? नैनो कैटलिस्ट को यूज करके हाइड्रोजन जनरेशन में काम करते हैं। आपको पता है ना hydrogen is a god fuel. अब इसको हम लोग यूज करने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं इसके सेकंड एप्लीकेशन के लिए। तो ये सेकंड एप्लीकेशन का यूज होता है एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट। देखिए जैसे आप इसकी नोट्स बना रहे हो ना, तो आपको क्या करना है, इस तरीके का एक ब्लॉक बना देना है, यहाँ लिख देना है एप्लीकेशन, ठीक है। और कहाँ कहाँ यूज होगा, तो चलिए एनर्जी स्टोरेज में, ठीक है, एग्रीकल्चर में <clears throat> एनर्जी स्टोरेज लिख के एरो दे के आप कार्बन सी एन टी लिख सकते हो, कार्बन नैनो ट्यूब लिख सकते हो, नैनो कैटलिस्ट लिख सकते हो। आपको बस टर्म्स याद होने चाहिए मेंस के लिए, ठीक है ना। अब देखिए एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट के लिए यूज करेंगे तो किस तरीके से यूज करेंगे, तो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट में हम लोग क्या करेंगे, नैनो पोरस जियोलाइट्स। देखिए <clears throat> कुछ हम लोग जो यूज़ करते हैं ना यूरिया या फिर जो भी फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं वो कंप्लीट लैंड तक नहीं पहुंच पाता है, उसकी प्रोडक्टिविटी हंड्रेड परसेंट नहीं होती, ठीक है ना। अगर हम लोग उसको नैनो पोर्स में कन्वर्ट कर देना, जियोलाइट्स में या फिर फर्टिलाइजर्स के लिए, हर्बिसाइड्स के लिए, तो बहुत अच्छे से हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ आप समझ लीजिए, <clears throat> थोड़ा सा मैं यूनिक चीज़ बताता हूँ आपको। मान लीजिए कोई एक मटेरियल है, उसको आपने उससे एक नैनो पार्टिकल निकाला, तो आपको पता है नैनो पार्टिकल की सरफेस एरिया बढ़ जाती है, सरफेस एरिया कॉन्टैक्ट बढ़ जाएगी। आप तो कहोगे इतनी छोटी है कैसे बढ़ जाएगी, क्योंकि इसकी कंप्लीट सरफेस एरिया की मैं बात करूंगा तो बढ़ जाएगी, और सरफेस एरिया बढ़ जाएगी तो एक तरीके के सरफेस टच बढ़ेगा, सरफेस टच बढ़ेगा तो वो ज़्यादा एब्जॉर्ब कर पाएगी यूरिया को, फर्टिलाइजर्स को, <clears throat> ठीक है। उसके बाद इसको हम अब एक चीज़ समझिए, मान लीजिए कहीं पे <clears throat> मान लीजिए कहीं पे ऐसी जगह है जहाँ पे आपकी, आपका जो वो है यूरिया है या फिर फर्टिलाइजर पहुँच नहीं पा रहा है, लेकिन वहाँ नैनो पार्टिकल्स पहुँच सकते हैं, ठीक है ना, तो वहाँ पे हर्बिसाइड डिलीवरी हो सकता है। नैनो सेंसर, सेंसर यूज कर सकते हैं मॉनिटरिंग के लिए, तो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इन्हांसमेंट के लिए तो हम लोग यूज कर लिए, ठीक है ना। अब हम लोग बात करेंगे वाटर ट्रीटमेंट एंड रेमिडेशन के लिए, तो पानी को कैसे साफ करने के लिए, वाटर को ट्रीट करने के लिए कैसे हम लोग यूज कर सकते हैं। तो देखिए nano members for water purification, magnetic nano particle. देखिए <clears throat> कुछ नैनो मेम्ब्रेन्स होते हैं, जिस तरीके से मान लीजिए एक प्याज है, ठीक है, प्याज का आप छिलका निकाल लिए, ठीक है, छिलके को देखिएगा ना आप तो उससे ना एयर पास हो सकता है आराम से, उसको कहते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, एसपीएम, ठीक है ना। तो इस तरीके का नैनो पार्टिकल को डिजाइन करके हम लोग वाटर को प्योरीफिकेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं ना, बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और फिर कुछ मैग्नेटिक नैनो पार्टिकल को डेवलप करके भी कर सकते हैं। <clears throat> अब हम लोग आ जाइए ड्रग डिलीवरी सिस्टम की बात कर लेते हैं, कैसे हम लोग जो दवाई होगी उसको डिलीवर करेंगे। अब एक चीज़ बताइए मेरे को, <clears throat> बॉडी में कुछ ऐसे पोर्शंस होते हैं जहाँ पे ड्रग, जहाँ पे जो मेडिसिन जाएगा लेकिन बॉडी को तुरंत नहीं चाहिए वो मेडिसिन, ठीक है, आप बॉडी में उसको भेज दो और उसकी डिलीवरी मान लो हमको दस घंटे बाद वो, वो वर्क करना चाहिए, तो ये काम, या फिर जहाँ पे कॉम्प्लेक्स ऑर्गन्स हैं, जहाँ पे कॉम्प्लेक्स ऑर्गन्स पहुँच, जहाँ पे मेडिसिन पहुँचना बहुत मुश्किल है, वहाँ पे नैनो पार्टिकल के यूज से हम पहुँचा सकते हैं ना मेडिसिन, तो ड्रग डिलीवरी सिस्टम में भी यूज होगा ये। <clears throat> अब हम लोग बात करते हैं फूड प्रोसेसिंग एंड स्टोरेज के लिए, तो नैनो, नैनो कंपोजाइट्स होता है for plastic film coating use to food packaging. किसको यूज करते हैं? नैनो कंपोजाइट्स को यूज करते हैं। कंपोजाइट्स जो होता है जो बहुत सारे कॉम्बिनेशन से मिलकर बना होता है, और इसको हम लोग यूज करते हैं कोटिंग्स की तरह, जिस तरह हम लोग एल्यूमिनियम कोटिंग यूज करते हैं फूड पैक के लिए, ठीक है ना। इसमें एंटी माइक्रोबियल नैनो इमल्सन ये सब हम लोग मिक्स करते हैं ताकि हमारा जो फूड हो वो खराब ना हो, ठीक है। अब इसी तरीके से हम लोग पेस्ट डिटेक्शन एंड कंट्रोल के लिए यूज करते हैं, vector and pest detection. Nano particle को एक तरीके से नए पेस्टिसाइड की तरह यूज कर सकते हैं, इंसेक्टिसाइड की तरह यूज कर सकते हैं, इंसेक्ट रेप्लेटेंट्स की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। <clears throat> अब हमको देखना है कि आखिर गवर्नमेंट ने इतना सारा कुछ कर सकते हैं तो गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव क्या लिया है भाई। तो देखिए नौवां जो फाइव ईयर प्लान आया था ना, ये पहली बार प्रमोट किया था रिसर्च इन नैनो मटेरियल। जो नाइन्थ, अब इस फैक्ट को आपको याद रखना है ताकि आप इसको आंसर में लिखो ना तो चेक कर, कॉपी चेक करने वाला कहे अरे यार इसने जरूर अच्छे से पढ़ के आया, मतलब इसकी रिसर्च काफ़ी अच्छी है। उसको ये पता चलना चाहिए ना कि हाँ इसे अच्छे से कुछ ना कुछ समझ आता है, ठीक है। आप एक काम करना, नैनो, नैनो पार्टिकल की एक छोटी सी नोट्स बना के मेरे को मेल कर सकते हो। मेल करने के लिए I S P simplified पे कर सकते हो, मैं देख के बता दूंगा। I S P simplified at the rate Gmail dot com पे कर देना, मैं बता दूंगा किस तरीके का आप कर रहे हो, ठीक है ना। फिर और 5 ईयर प्लान में हम लोग फर्स्ट टाइम प्रमोट किए थे रिसर्च को, नैनो मटेरियल को। आप इसकी शॉर्ट नोट्स बना के एक बार मेरे को मेल करना I S P C simplified at the rate Gmail dot com पर, मैं देख लूँगा और कुछ अगर चेंज होगा तो मैं उसको मेंशन कर दूंगा, अगर आप कर रहे हो तो, नहीं तो फिर डायरेक्ट नोट्स तो यूज़ कर ही सकते हो। अब देखिए 2007 में mission, mission on nano science and technology को लाया गया। Mission on nano science and technology को हम लोग नैनो मिशन भी कहते हैं, इसको लॉन्च किया गया। तो आपको ये डेट वेट याद रखना है क्योंकि ये चीज़ें फैक्ट हैं और इसको आप और कुछ नहीं कर सकते हो। नैनो इलेक्ट्रॉनिक्स इनोवेशन काउंसिल बनाया गया, नैनो इलेक्ट्रॉनिक इनोवेशन काउंसिल बनाया गया किसके द्वारा? तो MeitY, ministry of electronics and IT, MeitY के द्वारा बनाया गया, ministry of electronics and IT, ठीक है। <clears throat> अब उसके बाद Indian nano electronics user programme I N U P को इंट्रोड्यूस किया गया किसके द्वारा? तो ये भी ministry of information, ministry of electronics and IT, ठीक है ना। By undertaking research and skill development, मतलब इस पर काम अच्छे से हो रहा है। अब देखिए national task force for regulatory framework road map के लिए भी बनाया गया एक N T F, national task force को। तो देखिए <clears throat> हालांकि बहुत ज़्यादा चेंज तो हुआ नहीं, बहुत ज़्यादा चीज़ हुआ नहीं, लेकिन आपको फिर भी इन पॉजिटिव पॉइंट्स को ध्यान रखना है कि हम लोगों ने, गवर्नमेंट ने क्या इनिशिएटिव्स लिया अभी तक, ठीक है। <coughs> अब देखिए with, with anything surprising, with anything good, there, there are challenges in our life. Challenges अब क्या है Nanotechnology के साथ वो देखते हैं। तो देखिए इसका इंपैक्ट हेल्थ पे है, ठीक है। कैसे? Nano particles might be able to disrupt cellular, enzymatic and other organ related functions. जैसे कुछ एंजाइम्स होते हैं ना, वो अगर नैनो से नैनो के कॉन्टेक्ट में आए नैनो पार्टिकल के, तो वो कुछ उसमें उसकी इफेक्टिविटी कम हो जाए, हो सकती है, ठीक है ना। सेल को डिसरप्ट कर सकता है ये और कुछ ऑर्गन को, फंक्शन को ये रोक सकता है। तो इस पर भी काम चल रहा है, अगर ऐसा होगा तो फिर हम लोग यूज़ नहीं कर पाएंगे ज़्यादा, ठीक है। कुछ इन्वायरमेंटल कंसर्न भी है, जैसे nano particle might form a new class of non biodegradable pollutants, ऐसा हो सकता है ना। देखिए माइट कह रहा है, मतलब ये अभी हो ऐसा है नहीं, लेकिन रिसर्च में चल रहा है कि अगर हम लोग नैनो पार्टिकल डिजाइन करते हैं तो ऐसा हो तो सकता है ना कि वो पार्टिकल जो होगा वो एक तरीके से इन्वायरमेंटल थ्रेट होगा। कैसे इन्वायरमेंटल थ्रेट होगा? हो सकता है वो एक, एक, एक फैमिली फॉर्म कर ले जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल हो, जो कि कंज्यूम नहीं होता है, <clears throat> जो कि नेचुरली डिस्ट्रक्ट नहीं होता है, ठीक है, तो वो एटमॉस्फेयर में रह जाएगा, फिर वो बहुत सारा इशू क्रिएट करेगा, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं क्या कह रहा है। <clears throat> अब देखिए कुछ लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में, on the nature and characteristic. अब हमें ये तो पता ही नहीं है ना कि इसकी कैरेक्टरिस्टिक वेरी कर रही है, लेकिन ये एटमॉस्फेयर पे फिर किस तरीके से बिहेव करेगा, एक्चुअल इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी, एक्चुअल इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी नैनो मटेरियल की, ठीक है ना। <clears throat> ठीक है, अब देखिए अब नैनो मटेरियल की बात कर रहे हैं, लोग तो इसके बारे में जानते तक नहीं है, फिर स्किल्ड, इसके लिए स्किल्स कहाँ से आएंगे, इसको एक्सट्रैक्ट करने के लिए, इसको यूज़ करने के लिए कैसे यूज़ करें, how to handle, ठीक है ना। तो स्कार्सिटी तो रहेगी ही स्किल्ड मैन, मैन पावर की। फिर कुछ एथिकल कंसिक्वेंसेस भी आएगा, आप मेंस लिख रहे हो तो आपको इस, इस डायरेक्शन से, इस डायमेंशन से भी देखना होगा। एथिकल कंसिक्वेंसेस क्या हो सकता है, जैसे Nanotechnology यूज किया सकता है वॉरफेयर के लिए, जो कि बहुत सारे पीपल के प्राइवेसी को यूज कर सक में इन्वेड कर सकता है, ठीक है ना। आपको पता ही है इंसान कुछ बनाता है तो उससे पहले वो डिस्ट्रक्शन का सोचता है, ठीक है।
<clears throat> हाँ, अब एक चीज़ इसमें कॉस्ट इफेक्टिव भी उतना नहीं है, थोड़ा सा इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को डिज़ाइन करने में या फिर इसके आर एन डी सर्विस को डिज़ाइन करने के लिए भी थोड़ा सा खर्च बैठेगा, बहुत लंबा अच्छा खासा खर्च बैठेगा, क्योंकि न्यू न्यू इन्वेंशंस है, नए तरीके से इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा। अब हम लोग इसमें वे फॉरवर्ड क्या कहते हैं, ठीक है, इसकी कुछ बेनिफिट्स हम लोगों ने पढ़ लिया, इनिशिएटिव पढ़ लिया, चैलेंजेस पढ़ लिया। अब हम लोग इसके वे फॉरवर्ड्स को देखते हैं। <clears throat> अब देखिए किस तरीके से हम इसको अपने साथ इन्वॉल्व कर सकते हैं, रिवॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए पहले हम लोग को एक न्यू रेगुलेशंस को इनैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना, जिससे हमको ये पता चले कि जो भी नैनोटेक पे काम चल रहा है वो रिस्पॉन्सिबली चल रहा है, ठीक है ना। कोई ऐसा नहीं कि बस ग्रीड की वजह से, लालच की वजह से किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। एक अच्छा सा Nanotechnology का गवर्नेंस होना चाहिए, मतलब जो भी हो रहा है ढंग से हो रहा है, क्लाइमेट को फिर हेल्थ को सबको कंसीडर करके यूज़ कर इसका इसका वो हो रहा है, ठीक है ना। <clears throat> इस पर मॉडिफिकेशंस हो रहे हैं। स्टैब्लिशिंग अ रेगुलेटरी बॉडी, एक रेगुलेटरी बॉडी होनी चाहिए, हर के ऊपर एक ना एक हेड होना चाहिए, नहीं तो मिसयूज बहुत जल्दी स्टार्ट होता है। ह्यूमन ब्रीड बहुत ही ज़्यादा ग्रीडी है, ठीक है ना। <clears throat> अब हम लोग इसको जब हम लोग रेगुलेटरी बॉडी को लगाएंगे तो उससे जब हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे तो वो एक फ्यूचरिस्टिक भी ध्यान रख सकता है कि हाँ फ्यूचर में भी ऐसा इसका ये हार्म हो सकता है, ये पॉजिटिव चीज़ हो सकता है, कमर्शियलाइजेशन कैसे होगा, डेवलपमेंट कैसे होगा, ठीक है। <clears throat> अब नैनो बेस्ड कोई प्रोडक्ट है उसको लेबल किया जाए, ठीक है ना, जिससे जिससे लोगों को ये पता चले कि ये नैनो बेस्ड है। ये नहीं कि अगर नैनो टेन परसेंट हार्म कर रहा है, लोग नहीं यूज़ करना चाहते हैं बट उसको लेबल नहीं करो और डायरेक्ट बेच दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेबलिंग होना चाहिए, एटलीस्ट लोगों को पता होना चाहिए कि हाँ नैनो पार्टिकल से बना है, ठीक है ना। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना चाहिए, ठीक है ना, रिसर्च के लिए, फिर H R H R D के लिए, ह्यूमन रिसर्च डेवलपमेंट के लिए। इसी के साथ साथ बहुत सारे इंटरनेशनल और inter governmental organisation, international as well as inter governmental organisation के साथ इनको कोऑर्डिनेशन करना चाहिए। किस चीज़ के लिए, तो अपने स्टैंडर्ड को डेवलप करने के लिए, ठीक है ना, स्टेट लैब प्रैक्टिस को और बढ़ाने के लिए, एज वेल एज इससे जो रिस्क है उसको गवर्नेंस करने के लिए, ठीक है ना। <clears throat> तो this is all about nanotechnology. अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लो चैनल को। थोड़ा मेहनत लगता है यार, जॉब के साथ बनाता हूँ, फिर खुद भी पढ़ना होता है, ठीक है। तो आप इसको अगर अच्छा लग रहा है तो कंटेंट को सब्सक्राइब कर लो। और इसकी अगर आपको नोट्स चाहिए तो I S P simplified पे जुड़ जाओ, टेलीग्राम चैनल है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। This is all about nanotech. I see you all, thank you.